जीजा से जग्राम बात और साला टावर बढ़ चाड़ गया मुगे में लोगों के फिर जमाँ पे पुलियसर प्रशाशन की बीव पहुंच ले करें दो गंडे तर प्रामा चला बाद में कुछ लोग टावर पर चाड़े उनसे नीचे उता मामला MPK अशुग नगर जीले की मंगावली का है इसा अगर थानर शेतर के प्रासरी गाहं का रहने वाला कलू लोद्य अपनी बहान के घर सीरोहा गाउं गया था वहां किसी बात को लेकर जीजा से इसका विवाद हो गया इसकी बाद वो जीजा के घर से सिधा मंगावली आया और यहां टावर पर 40-45 फीट उपर चड़ गया इतनी देरे में मौके पर लोगों के बीर जमा हो गई यह वक लगा तर साइट करने के धमके देता रहा यह वक पालिका के अधिकारे कर्मिचारी और बड़ी संका में पुलीस मौके पर पहुच गई वहां मौजद सभी लोगों ने यूबक नीचे आने के लिए कहा और इसके लिए काफी मिनत की लेकिन वह उतरने को राज़ नहीं हुआ लगबक दो गंटे तक लोग चिलात रहे लेकि कुछ आई होनी कि वज़े से दो गंटे तक लोगों की जान हलक में अटकी रहे टावर से कुछ दूर यूबक की रिष्टा रहते थे जैसे ही उन्होंने देखा कि परासरी गाम कलू है तो उन्होंने उसके भान को फोन पर सुचना दी खटना की जानकरी लगते ही भान भी सुरंथ मौके पर आगे और भाई को नीचे उताहने के लिए मिनत्य करती रही लेकिन वहां नीचे नहीं उतने को तयार हुआ यह काफी देर तक नीचे नहीं उत्रा और करिब दो गंटे तक हाई वोल्टेज ड्रामा चलता रहा इसी बीच पुलिस प्रशाश्य ने यह वक तक ड्रामा करता रहा तो फिल लोगों को उपर चलने का फैसला लेना पड़ा वहां मोज़त पुलिस आरक्षित रभीकान, पाश्यत हुसेन महमत, इकबाल, जमींदा, राशित खान, नगर परिशित कर्विचारी और राजकुमार अहिरवार की मदद से उसे उतारा गया औ और उसकी जान बच गई, पुलिस ने बताए कि ये वक्त आवर पर चड़कर सुसाइट करने की धमकी दे रहा था, उप्तरव मचाने, शांती भंग करने या कोई घटना नहीं कर ले इस चकरवर से जेल भेज दिया गया